वाड़ी नाका नंबर 10 काचीमेट सोसाइटी निवासी मालिक के ही घर में नौकर ने सेल लगाई। आरोपी नौकर को वाड़ी पुलिस ने गिरफ्त कर कुल 8 लाख का माल जब्त किया है।
बारह साल से काम करने वाला वफादार नौकर ही चोर निकलने से क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार नाका नंबर 10 काचीमेट society Orchid apartment flat number एक निवासी शिकायतकर्ता ऋषभ सेन राजेश कुमार संघानी उम्र बयालीस वर्ष ये अपने परिवार के साथ 31 मार्च को दस बजकर बयालीस मिनट पर वास्तु समारोह के लिए ड्राइवर के साथ घर में ताला लगा कर गए थे। समारोह खत्म होने के बाद जब वे 11:45 को वापस घर पर आए तो देखा कि घर में कोई अज्ञात व्यक्ति बिना ताला तोड़े घर में घुस गया और अलमारी से लगभग तीन लाख पचास हजार रुपए नकद चुरा लिए। शिकायतकर्ता ऋषभ सिंह ने तुरंत वाड़ी पुलिस को मामले की जानकारी दी थी। वाड़ी पुलिस की टीम ने पंचनामा कर आरोपी के खिलाफ धारा 380, तीन सौ इक्यासी, चार सौ चौपन, चार सौ सत्तावन, बानवे के तहत मामला दर्ज कर अपनी जांच शुरू की थी। वाड़ी थाने की जांच टीम के अधिकारियों और कर्मचारियों ने एक दिन में पूरे इलाके और अमरावती रोड के कुल बत्तीस सीसीटीवी कैमरों की जांच की। शिकायतकर्ता के परिचित और उसके कार्यालय में काम करने वाले एक व्यक्ति को निगरानी में रखा गया था, जिसका नाम रोहित मोरेश्वर डहाके, उम्र 29 वर्ष, पुराना फुटाला हनुमान मंदिर के पास Jagdish Atakre house, university campus, Amravati road का निवासी है। इसे गुप्त जानकारी पर तथा सीसीटीवी कैमरा की मदद से हिरासत में लिया था। उससे मामले की तकड़ी पूछताछ की गई तो उसने अपराध कबूल कर लिया। आरोपी रोहित मोरेश्वर डहाके उम्र 29 साल से नकद राशि दो लाख तिरालीस हजार आठ सौ रूपए, Mahindra XUV five hundred car C M H चालीस ए आर दो सात शून्य एक, कीमत लगभग छह लाख रुपए, एक चाबी, ऐसा कुल मिलाकर आठ लाख तिरालीस हजार आठ सौ रुपए का मुद्देमाल जब्त किया गया। ये कार्रवाई उपायुक्त अनुराग जैन, एसीपी सतीश गुरव के मार्गदर्शन में PI Rajesh Tatkare, PSI DB squad प्रमुख कुणाल थुरट, एचसी प्रमोद गिरी, सिपाही प्रवीण फलके, सिपाही हेमराज बेराल, प्रमोद सोनू ने सतीश येसनकर ने कार्रवाई को अंजाम दिया। महंगाई के इस जमाने में आज भी लोगों को काम नहीं मिल रहा है। कई लोग बेरोजगारी के शिकार हैं और ऐसी स्थिति में वफादारी से काम करना ही सरल उपाय है। इस मामले में भी 12 साल पुराने नौकर ने ही मालिक के घर में चोरी करने से लोगों में नौकर प्रति संदेह निर्माण हो रहा है। ऐसा मामला घटित होने से वफादारी की मिसाल पर संकोच की भावना व्यक्त हो रही है। INBCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।